नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि FOIS में डिमांड स्प्लिट फंक्शन को कैसे परफॉर्म किया जाता है। तो डिमांड को स्प्लिट करने के लिए सबसे पहले डिमांड लगाई जाती है। आजकल Demand Registration नॉर्मल एप्लीकेशन में ना होकर E-Demand Registration के थ्रू किया जाता है। तो पहले हम देखेंगे कि ई डिमांड में डिमांड को रजिस्टर कैसे किया जाता है। सबसे पहले अपने ऑथेंटिक यूजर आईडी पासवर्ड से आप लॉगिन करेंगे E-Demand Registration Application में, जो कि एक वेब एप्लीकेशन है। यूजर आईडी पासवर्ड देने के बाद आपको इसमें ई डिमांड लगानी है, तो उसके लिए आप ई डिमांड टैब ओपन करेंगे, उसके बाद उसमें नॉर्मल डिमांड लगाएंगे, इससे आपका E-Demand Registration का पेज खुल जाएगा। सबसे पहले आपको
कस्टमर कोड जो कि ECB है हमारे केस में,
स्टेशन देना है जहाँ पे आपको डिमांड लगानी है। जैसे हमने यहाँ पे ANDI use किया है, उसकी कुछ डिटेल रिट्राइव होंगी। अब आपको ऐड अनदर के साथ एक नई डिमांड को ऐड करना है। तो इसके स्टेप वन पे हम आ गए। अब हमको ये देखना है कि पिसमिल या रेक में हम किसको लेना चाहते हैं, तो हमने यहाँ रेक लिया। उसके बाद एड्रेस डालेंगे कंसाइनर का, किस तरह का ट्रैफिक है इस पर, तो हम यहाँ पे गुड्स ट्रेन लेंगे। मतलब डिमांड रजिस्टर के बाद इसकी एक्सपेक्टेड लोडिंग कब तक हो सकती है, तो हमने इसको यहाँ पे फ्यूचर डेट लिया है। किस तरीके का रेक टाइप है, यहाँ पे हम BCN, बॉक्स एन हर तरीके का ले सकते हैं, तो हम BTPN लेते हैं। उसकी ग्रुप रेक कमोडिटी क्या होगी, हमने इसको पेट्रोलियम प्रोडक्ट में POL लिया है, बाकी जरूरत नहीं है तो हम नेक्स्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट करने के बाद हम स्टेप टू पर आते हैं। स्टेप टू पर हम कंसाइनर का जो GSTI number होता है वो लेते हैं। इसमें ऑलरेडी रजिस्टर्ड GSTI number देते हैं, उसमें से हम कोई भी एक चूज कर सकते हैं। कहाँ हमारा रेक जाना है, डिमांड कहाँ तक के लिए रजिस्टर हो रही है उसको डालना है। तो स्टेशन टू PNP Panipat, क्या कमोडिटी है, रेक कमोडिटी में हमने MS को चूज किया। जो ग्रुप रेक कमोडिटी है उसी के अंदर जितनी कमोडिटी है उसकी लिस्ट यहाँ पर आई है, उसमें से हम कोई भी एक चूज कर सकते हैं। उसके बाद कमोडिटी कोड, HSN code कौन सा है उसका पेट्रोलियम प्रोडक्ट में, कंसाइनी कोड क्या है जिसको हम उसको सेंड करना है डिमांड को, उसका एड्रेस, ये सब कुछ चीजें डालने के बाद हम आगे बढ़ेंगे। कितने यूनिट्स की हमको डिमांड लगानी है, क्या उसका स्टॉक टाइप होगा, BTPN जो हमने पहले स्क्रीन पर सेलेक्ट किया था, टोटल यूनिट 50, कितने टन होगा 2900 टन। यहाँ पे हम अप्रोक्सीमेटली वैल्यू भर रहे हैं, जैसे ही वो कंफर्म करेगा, कंफर्म करंट एफ नोट में पूरी डिटेल आ जाएगी, उसको नेक्स्ट करते हैं। अब हम आ गए स्टेप नंबर थ्री पर। फ्रेट एडवांस सिम क्या है, येस या नो, ये हम पहले यूज किया करते थे, अभी इसका यूज नहीं होता है तो इसको हटाया भी जा सकता है आने वाली स्क्रीन्स में। उसके बाद कुछ भी चीजें मैंडेटरी नहीं है, जो चीज ऑटो फील्ड है वो ऑटो फील्ड रहेंगी। आपको कैप्चा देते हुए सबमिट करते हैं। डिक्लेरेशन आया, लीगल डिक्लेरेशन को कंफर्म करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। पार्टी ने अपना एक लमसम अकाउंट यहाँ पर E-Demand Registration के मॉड्यूल में ऑलरेडी खोल रखा है, तो उसके लमसम के साथ उसको एक OTP जाएगा कंफर्म करने के लिए। उसका OTP confirm करने के बाद हम उसको डिमांड को रजिस्टर डिमांड करते हैं। तो इस प्रकार हमारी डिमांड रजिस्टर होती है। उसके पहले इंफॉर्मेशन आती है, based on the data details ended by you now as per the existing rules of IR prima facie your e demand is likely to be charged on train load. Do you want to proceed with the registration, yes और नो। तो इसको यस कहते हुए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर बाय डिफॉल्ट हमेशा लमसम अकाउंट ही रखा जाता है। इसको आप एसबीआई पेमेंट गेटवे के थ्रू चेंज भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर पार्टी के सामने एक ऑप्शन आता है कि एडजस्ट डब्ल्यूआरएफ विद फ्रेट। अगर वो डब्ल्यूआरएफ को एडजस्ट करना चाहती है यस और नो। अगर आप डब्ल्यूआरएफ एडजस्ट करना चाहते हैं तो उतना अमाउंट आपके टोटल अमाउंट में से डिडक्ट हो जाता है। यहाँ पर हम उसको नो सेलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि हमको डब्ल्यूआरएफ एडजस्ट नहीं करना है, हमको रिफंड लेना है। ठीक है, तो हम इसको नो करते हुए और उसका जो ओटीपी आया था उसको ओटीपी डाल के हुए रजिस्टर कर देते हैं। ये पार्टी के द्वारा किया जाता है, वो कहीं से भी कर सकते हैं, अपने ऑफिस से, अपने घर से, क्योंकि e demand registration web application है। इसको ओके करते हुए ये हमारी डिमांड रजिस्टर्ड हो गई। आप देख सकते हैं demand registered successfully on lump sum account. अब ये हमारी लगी हुई डिमांड को हम चेक करते हैं अपनी TMS एप्लीकेशन के डिमांड रजिस्ट्रेशन स्क्रीन में कि हमारी डिमांड वहां पर लग गई है या नहीं। तो जैसा आप देख रहे हैं ANDI पे हमने डिमांड लगाई थी, ये हमारी लास्ट जो रो है ये हमारी डिमांड लगी हुई है स्टेशन टू पीएनपी के लिए बीटीपीएन स्टॉक टाइप की डिमांड। इस तरह से डिमांड लगाने के बाद अब हम उस डिमांड को स्प्लिट करते हैं। डिमांड को स्प्लिट करने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जिसके चार मेजर कारण इस तरह होते हैं कि जो हमने डिमांड रजिस्टर की है, इन फ्यूचर जब हमको रेक अलॉटमेंट होता है तो अलॉटमेंट के टाइम पे हो सकता है कि हमारी कंडीशंस कुछ फेवरेबल कंडीशंस ना हो, तो उस केस में हम अपने नंबर ऑफ यूनिट को चेंज करना चाहते हैं, या हम जैसे हमने पहले पीएनपी डेस्टिनेशन लिया था, हम अपनी डेस्टिनेशन को चेंज करना चाहते हैं। हम यहाँ पर एफ को बढ़ा और घटा भी सकते हैं। साथ ही साथ सेम हेड की डिमांड या सेम हेड की कमोडिटी को हम चेंज भी कर सकते हैं। जैसे हमने एमएस कमोडिटी में पीओएल को लिया था तो हम यहाँ पर उसको चेंज भी कर सकते हैं। सेम ग्रुप रेक कमोडिटी के अंदर जितनी कमोडिटीज होती हैं उनको हम चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम कंसाइनी भी चेंज कर सकते हैं, कंसाइनर हम चेंज नहीं कर सकते। तो इस ये चार पांच प्रकार के फ्रीडम हमको मिलते हैं डिमांड स्प्लिट करने के लिए। डिमांड स्प्लिट का रीजन ये होता है कि मान लीजिए हमने डिमांड रजिस्टर कर दिया आज की डेट में, बट रेलवे हमें रेक प्रोवाइड करेगा आज से आने वाले दस या पंद्रह दिन बाद, या कभी कभी इससे ज्यादा भी टाइम लग जाता है। तब तक बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। हो सकता है कि हमारी डिमांड कम हो जाए, जहां पे हम जिसको जो कमोडिटी हम भेजना चाह रहे थे उसकी नीड वहां पे कम हो जाए, या उसके डेस्टिनेशन बदल जाए, या हमारे पास उस प्रकार के वैगन अवेलेबल ना हो जो वैगन हम भेजना चाहते थे। तो ये बहुत सारी कंडीशन होती है जिसके कारण हमको डिमांड स्प्लिट का फंक्शन यूज करना पड़ता है। अच्छा, यहाँ पे डिमांड स्प्लिट की एक कंडीशन ये भी है, डिमांड को स्प्लिट केवल गुड क्लर्क ही कर सकता है, वो भी सीनियर डीसीएम की अथॉरिटी के साथ। सीनियर डीसीएम को रिक्वेस्ट आती है पार्टी की तरफ से कि हमारी डिमांड को स्प्लिट करना है या डिमांड को हमारी चेंज करना है, तो उस बेसिस पे सीनियर डीसीएम की अथॉरिटी के साथ गुड क्लर्क उस डिमांड को चेंज कर सकता है। दूसरी कंडीशन ये है कि रेक अलॉटमेंट से पहले ही आपकी डिमांड स्प्लिट हो सकती है। अगर आपकी रेक एक बार अलॉट हो चुकी है तो उसके बाद आप डिमांड को स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। रेक के कमर्शियल अलॉटमेंट से पहले ही आप डिमांड को स्प्लिट कर सकते हैं, उसके बाद आपको डिमांड स्प्लिट करने की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं की जाती है। रेक अलॉटमेंट हमेशा डिमांड के अगेंस्ट होता है। अब हम डिमांड स्प्लिट का फंक्शन TMS एप्लीकेशन के थ्रू परफॉर्म करके देखेंगे डिमांड को स्प्लिट कैसे किया जाता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे वो डिमांड लगा चुका है और जब वो रेक अलॉटमेंट करने जाता है तब उसे पता चलता है कि हमने तो 50 यूनिट बीटीपीएन के लगाए थे, बट फील्ड में बीटीपीएन के सिर्फ 45 यूनिट है या उससे भी कम है, और उसके अलावा जो बचे यूनिट है वो FLN के हैं। तो हमें यहाँ पर इसकी डिमांड को स्प्लिट करना होगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि इस डिमांड के अगेंस्ट पूरे के पूरे पचास यूनिट हम अलॉट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम फॉरवर्डिंग नोट में जाकर TMS एप्लीकेशन में डिमांड रजिस्ट्रेशन के अंदर फॉरवर्डिंग नोट्स के अंदर जाकर स्प्लिट फंक्शन को यूज कर सकते हैं। स्प्लिट को क्लिक करने के बाद देखिए आपकी Splitting फॉरवर्डिंग नोट्स खुल गया। फाइल में मॉडिफाई। अब देखिए कंसाइनर वो चेंज करने नहीं देगा क्योंकि उसका डब्ल्यू आर एफ ऑलरेडी दिया हुआ है। आप कंसाइनर का एड्रेस चेंज कर सकते हैं, जी एस टी एन नंबर भी चेंज कर सकते हैं, जो आपने पहले सिलेक्ट किया उसके अलावा कुछ और देना चाहते हैं तो आप चूज कर सकते हैं। और डेस्टिनेशन स्टेशन को भी आप चेंज कर सकते हैं। पानीपत की जगह हमने अम्बाला करने की कोशिश की। तो हम ये चाहेंगे कि आप एस डिमांड स्प्लिट और डिमांड चेंज में कंफ्यूज ना हो, क्योंकि यहाँ पर डिमांड चेंज का फंक्शन भी स्प्लिट में दिया गया है। मे बी आप हो सकता है कि यूनिट चेंज ना करना चाहें, आप सिर्फ रेक कमोडिटी चेंज करना चाहें या आप सिर्फ स्टेशन चेंज करना चाहें, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ पे हम डिमांड चेंज कर रहे हैं, स्प्लिट नहीं कर रहे हैं। बट हमने उसका फंक्शन भी स्प्लिट के साथ कंबाइन करके दिया हुआ है। कमोडिटी चेंज कर सकते हैं, फिफ्टी यूनिट्स की जगह हमने फोर्टी यूनिट्स ले लिया। फिर एफ थ्री करने के बाद एक नई रो इंसर्ट होगी। इसमें आपको रो के फर्स्ट पोजीशन पे आना होगा एफ थ्री करने के लिए, एफ नोट टाइप में। अब यहाँ पर एफ थ्री करेंगे, एक नई रो इंसर्ट हो गई। कंसाइनर आप चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे आप बाकी सारी चीजें चेंज कर सकते हैं, अलग अलग जी एस टी एन दे सकते हैं, एड्रेस दे सकते हैं, स्टेशन भी चेंज कर सकते हैं, कमोडिटी चेंज कर सकते हैं। हमने एम एस की जगह ब्लैक ऑयल ले लिया है, जो कि सेम ग्रुप रेक कमोडिटी के अंदर ही कमोडिटी आती है। यहाँ पे हम कंसाइनी भी चेंज कर सकते हैं। वेट चेंज करने के बाद स्टॉक टाइप बी टी एफ एल एन लिया और हमने इसके यूनिट को पांच करते हैं, जिससे हम एक और रो इंसर्ट कर सके डिफरेंट टाइप की। फिर से स्टार्टिंग पर आने के बाद एफ थ्री एक नई रो इंसर्ट हो गई। यहाँ पे हम स्टेशन टू चेंज करते हैं। पहले दो हमने अम्बाला भेजे थे, इस बार हम पीएनपी भेजते हैं और हमने कमोडिटी भी चेंज कर दी। यहाँ आपको सिर्फ वही कमोडिटी दिखेंगी जो सेम ग्रुप रेट कमोडिटी में आती है, प्योर ग्रुप कमोडिटी की सारी रेट कमोडिटी ही दिखेंगी आपको। यहाँ पे हमने इसके पांच यूनिट लिए बीटीपीएन में और सेव कर दिया। इस प्रकार हमारी डिमांड को स्प्लिट कर दिया है। आप देख सकते हैं कि अब एक रो के करस्पॉन्डिंग हमारी डिमांड डिटेल्स में तीन रो दिख रही है। अब एक्चुअल लोडिंग के टाइम पर हमने देखिए स्टार्टिंग में हमने क्या किया था, हमने पचास लिए थे बीटीपीएन के, बट एक्चुअल लोडिंग के टाइम पे हमने इसको सर्कमस्टांसेस के करस्पॉन्डिंग चेंज करते हुए पांच यूनिट बीटीपीएन के, एसकेओ के पीएनपी के लिए, पांच यूनिट बीटीएफएलएन के बॉयल कमोडिटी के अम्बाला के लिए और चालीस वहां के लिए ले लिए। तो इस प्रकार हमारी डिमांड स्प्लिट हो चुकी है। धन्यवाद।